Hello guys, welcome to Mekies Hub. आप लोगों ने इस चीज जरूर सुनी होगी कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो होता है 760 mm Hg या फिर 10.3 मीटर ऑफ वाटर। भैया हमने तो प्रेशर की यूनिट देखी थी pascal, bar, kilopascal, megapascal, ये सब हम पढ़ के आए हैं। ये 10.3 मीटर ऑफ वाटर, 760 mm ऑफ Hg, ये कौन सी यूनिट नहीं पैदा हो गई प्रेशर की? और ये सब हम जानेंगे इस वीडियो में, साथ में Pressure Measuring Devices। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। सो गाइस, राइट साइड में जो आप ये फिगर देख रहे हैं इसको बोलते हैं barometer. And what does it do? It measures the atmospheric pressure. Now it's a very simple mechanism. What we do is एक इन्वर्टेड ट्यूब लेते हैं और उसको एक कंटेनर में हम डाल देते हैं, और कंटेनर में होता है mercury. Now we have to calculate the atmospheric pressure. अगर आप इस पॉइंट को कंसिडर करें, किसी भी पॉइंट को, इस लाइन पे या इस लाइन पे, तो यहाँ पे जो प्रेशर एक्ट कर रहा होगा वो होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, क्योंकि this container is open to atmosphere. Now अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियो अच्छे से देख के आए हैं तो आप इजीली बता सकते हैं कि इस पॉइंट पे जो प्रेशर होगा वही प्रेशर इस पॉइंट पे भी होगा। कहने का मतलब अगर हम पॉइंट बी का प्रेशर निकाल लें तो that would be equals to the atmospheric pressure. So चलिए निकालते हैं pressure at point B. So point B would be the below point and point C would be the above point. So we can say PB will be equals to PC plus rho G and this height is H. ये चीज मैं आपको पहले बता चुका हूं कि फॉर्मूला कैसे निकला था, आप मेरे प्रीवियस वीडियोस देखिए, आपको सबको समझ में आ जाएगा। अच्छा, अब जो प्रेशर एट पॉइंट सी है वो प्रेशर है वेपर प्रेशर ऑफ मर्करी, जो कि बहुत कम होता है, तो इसको हम एज ए वैक्यूम मान कंसिडर कर सकते हैं और इसको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो फाइनली जो प्रेशर एट पॉइंट बी आया वो निकल के आया density times G times H, और डेंसिटी हमें लेनी है मर्करी की। So this is the formula that we obtained. Now अगर हम ये हाइट h निकाल लें तो डेंसिटी तो हमें पता है मर्क्यूरी की स्टैंडर्ड है 13.6 टाइम्स 10 टू द पावर 3, यही होती है। डेंसिटी पता है g तो ऑलरेडी इट्स नोन 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। H अगर हमें प्रैक्टिकली निकाल लें तो हम प्रेशर एट पॉइंट बी जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर है वो हम निकाल सकते हैं। नाउ प्रैक्टिकली ये देखा गया कि जो वैल्यू ऑफ h, जो हाइट आई वो आई हमारे पास 760 mm।
और ये हाइट तब थी जब हम मर्क्यूरी ले रहे थे। लेकिन अगर हम वाटर लें तब हाइट आती है in case of water it comes out to be as 10.3 metre. Now this height is irrespective कि आप एरिया ऑफ ट्यूब कितना ले रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी आपने जो डायमीटर लिया इस ट्यूब का वो लिया D1। कल को मेरा मन है कि मैं डायमीटर बड़ा कर दूं तो क्या हाइट कम ज्यादा हो जाएगी? तो मैंने क्या किया, डायमीटर को बड़ा कर दिया ट्यूब की और इसको लिया D2। मेरा फिर मन पलटा और मैंने कहा नहीं डायमीटर को छोटा करके देखता हूं, तो D3 कर दिया और इसको छोटा कर दिया। लेकिन एक चीज गजब की हुई कि जो हाइट थी तीनों ही केस में, हाइट अगर मर्क्यूरी लिया गया है तो हाइट 760 mm ही आई, और अगर वाटर ले रहे हैं तो 10.3 मीटर ही आई। मतलब कि हम प्रेशर को सिर्फ हाइट से भी डिनोट कर सकते हैं क्योंकि ये एरिया और बाकी चीजों पे डिपेंड नहीं कर रहा है। इसलिए जो हम प्रेशर की यूनिट है वो हम बोल देते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर की six, seven sixty M M H G, क्योंकि जब हम मर्क्यूरी हमने ली थी जो हाइट जो आई थी हमारे पास वो 760 mm आई थी। अब अगर इसको हमें कन्वर्ट करना हो किलो पास्कल में या पास्कल में तो आप सिंपली डेंसिटी और इस जी से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको जो यूनिट है कन्वर्ट हो जाएगी पास्कल में। फॉर एग्जाम्पल प्रेशर को अगर हम निकालें एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, तो density of mercury we have 13.6 times 10 to the power 3, G की वैल्यू है 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, एंड जो हाइट आई है वो 760 mm, दैट मीन्स इसको हम ले सकते हैं 0.760। तो अप्रॉक्सीमेटली आंसर जो आएगा वो 101.325 किलो पास्कल आएगा, जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। तो इसीलिए हम जो प्रेशर है उसको हम हाइट के टर्म्स में बोल देते हैं जनरली, ताकि थोड़ा इजी रहे बताने की। सिंपल हाइट बता दो कितनी है, किसी भी फ्लूइड में हाइट बता दीजिए इतनी हाइट आई है आपका, उसके हिसाब से आप कन्वर्ट कर लीजिए रो जी से मल्टीप्लाई करने के बाद। तो ये था प्रेशर को हाइट में कन्वर्ट करने का तरीका। नाउ माय डियर, प्रेशर के बहुत ही गजब के एप्लीकेशंस हैं, वो हम देखेंगे अभी next. Now pressure changes with altitude. As we are moving up the elevation, the pressure going to decrease. Now जो स्टैंडर्ड वैल्यू है at sea level of pressure वो तो हमें पता ही है 101.325 किलो पास्कल होती है। अब अगर आप 10,000 मीटर अबव चले गए हैं फ्रॉम द सी लेवल, तब वहां पे जो प्रेशर होगा वो अप्रॉक्सीमेटली होगा 89.88 किलो पास्कल। अब अगर मैं 10,000 मीटर्स पे देखूं तो वहां पे जो प्रेशर होता है वो होता है 26.5 kilo pascal. And similarly at 20,000 meter height from the sea level the pressure would be very less and that too 5.3 kilopascal. Now आप ये देख रहे हैं माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट की हाइट होती है करीब 8,800 मीटर अप्रॉक्सीमेटली इतनी होती है।
तो यहाँ पे प्रेशर कितना होगा, 10,000 मीटर पे इतना है तो करीब करीब 30 किलो पास्कल लगा लीजिए, तो प्रेशर बहुत कम होने वाला है। Now if anyone wants to climb the Mount Everest, जहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर 30 किलो पास्कल है, एंड जो हमारी जो बॉडी डिजाइन की है ईश्वर ने, वो कुछ इस तरीके से की है कि ये जो प्रेशर हो एटमॉस्फेरिक का, ये हमारे लिए होता है फेवरेबल कंडीशन। अब ये तो हो गया अनफेवरेबल, 30 किलो पास्कल ये तो बहुत ही कम हो गया। आपको ऑक्सीजन तो लेनी है ना जिंदा रहने के लिए, अब बाहर प्रेशर बहुत कम है तो आपको वर्क बहुत ज्यादा करना पड़ेगा कि बाहर से ऑक्सीजन मैं सक कर सकूँ अपनी बॉडी में। उसके लिए होनी चाहिए आपकी बॉडी बिल्कुल फिट। अगर आपकी बॉडी फिट नहीं है, you will not be able to climb the Mount Everest. Other than this, not, not only to climb the Mount Everest, वैसे भी आपकी बॉडी फिट रहनी ही चाहिए। जैसे बाबा रामदेव कहते हैं कि देखो भैया, करने से होगा, व्यायाम प्राणायाम तो आपको करना पड़ेगा। The most and the most important thing in your life is the health should be good. If your health and if you are not fit, there is nothing left. You the most important thing is your health. So इसके लिए आपको ये एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, साइकिलिंग कर लीजिए, जिमिंग कर लीजिए, एटसेट्रा, कुछ भी करिए, लेकिन करिए जरूर। नाउ अभी तक हमने ये जाना, when we are moving up the elevation, the pressure will going to decrease. Now आपने ये चीज, अ, गौर की होगी कि जो कुकिंग है at high altitudes, it takes longer time as compare to the, uh, sea level, because the boiling temperature of water decreases as the pressure decreases. Now इसको हम एक प्रैक्टिकल एग्जांपल समझते हैं कि हिल्स पे या माउंटेन्स पे हमें टाइम ज़्यादा क्यों लगता है फूड को पकाने के लिए। Now you are, suppose you are boiling potato, और पोटैटो को बॉईल करने के लिए for example we can take कि हमें 120 जूल ऑफ हीट एनर्जी चाहिए, तब जाके पोटैटो बॉईल होंगे। और heat energy is nothing but M C delta T, delta T means T B, that is the boiling point of water, minus T initial temperature. Now mass हम मान के चलते हैं कि 1 केजी हम पोटैटो बॉईल कर रहे हैं, ये है C, that is specific heat of potato, जो कि स्टैंडर्ड वैल्यू होती है, हम रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो है टीबी की वैल्यू कम हो गई है। अब अगर टीबी की वैल्यू कम होगी तो this delta T will decrease, और ये डेल्टा टी डिक्रीज हो गए तो ये, ये पूरा टर्म डिक्रीज हो जाएगा और ये हमें इतनी एनर्जी नहीं मिल पाएगी। अब अगर हमें 120 जूल ऑफ एनर्जी नहीं मिली तो पोटैटो बॉईल नहीं होंगे, तो एक बहुत ही बड़ी समस्या खड़ी हो गई। उसको सॉल्व करने के लिए बनाया गया प्रेशर कुकर। और प्रेशर कुकर का काम यही होता है कि प्रेशर बढ़ाना वाटर का। अब अगर प्रेशर बढ़ेगा तो इसका बॉइलिंग टेम्परेचर बढ़ जाएगा, बॉइलिंग टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये टोटल वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी to 120 joule. And this is not the CT, CT नहीं है भैया, इसको बोलते हैं डेड वेट वॉल्व।
जो कि डिजाइन इस तरीके से किया जाता है कि जो प्रेशर हमें जो डिजायर्ड प्रेशर चाहिए वो अगर अटेन हो गया तभी जाके ये दिस डेड वेट वॉल जो है ये ऊपर की तरफ it will move in the upward direction और इसके बाद जो है प्रेशर रिलीज हो जाता है। तो ये था मैकेनिज्म प्रेशर कुकर का। अब हम नेक्स्ट देखते हैं Manometer. नाउ जो आप ये फिगर देख रहे हैं लेफ्ट साइड में, इसको बोलते हैं manometer and this device is used to measure the pressure of the fluid. Suppose हमने गैस लिया इस कंटेनर में and we have to calculate the pressure at this point. तो हमने कुछ नहीं करना है, एक Manometer लगा देना है with the manometric fluid, let it be Hg, that is mercury. Now pressure at point one and pressure at point two ये बराबर हो जाएगा। अगर ये चीज़ समझ नहीं आई आप मेरी प्रीवियस वीडियोस देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि P1 equals to P2 कैसे आया and P2 would be equals to, अब ये हम मान के चल रहे हैं कि यहाँ पे जो प्रेशर लग रहा है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। So P2 would be equals to atmospheric pressure plus rho GH. So rho GH, here जो डेंसिटी हम लेंगे ये डेंसिटी हम लेंगे मर्क्यूरी की। सो ये है प्रेशर एट पॉइंट वन। नाउ कल को अगर हमें गेज प्रेशर निकालना है, this is the absolute pressure. तो अगर हमें गेज प्रेशर निकालना है तो हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर को जीरो कंसिडर करना पड़ेगा और गेज प्रेशर आ जाएगा रो जी एच के बराबर। तो ये है एक डिवाइस जो कि प्रेशर मेजर करता है। बाकी कुछ डिवाइसेस होते हैं जैसे BourdonTube, आप राइट साइड में देख रहे हैं, this is called the BourdonTube and it is used to measure the pressure and it can measure the pressure between the range 0.6 bar to 7000 bar. Now इसमें होता क्या है कि one end of the tube is closed and connected to the dial indicator and the other end is connected to the device where you have to calculate the pressure. Now initially जब कोई भी यहाँ पे फ्लूइड एंटर नहीं कर रहा है, जो ये निडल है it shows zero gauge pressure. मतलब जो इनिशियली जो इसका जो पॉइंटर होगा, सपोज ये पॉइंटर है यहाँ पे निडल पे, यहाँ पे इनिशियली शो कर रहा होगा जीरो पे, एंड जब यहाँ से फ्लूइड एंटर करेगा इस एंड से तो it will going to stretch. जब ये स्ट्रेच करेगी कुछ इस तरीके से स्ट्रेच कर जाएगी ये, तो जो निडल जो इससे कनेक्टेड है ये भी डिफ्लेक्ट करेगी एंड अकॉर्डिंगली जो ये प्रेशर होगा वो यहाँ पे शो कर देगा। फॉर एग्जांपल 20 बार 30 बार जो भी आ रहा होगा अकॉर्डिंग टू द डिफ्लेक्शन। तो ये मैकेनिज्म है BourdonTube का। तो ये थे कुछ Pressure Measuring Devices. तो नेक्स्ट हम एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। So this is the question we are given. Now हमें निकालना है pressure of the gas, that is the pressure at point one हमें निकालना है, और जो height H manometric column height जो हमें दी गई है वो दी गई है 55 सेंटीमीटर, और जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमें दिया गया है वो दिया गया है 96 किलोपास्कल, और जो ये मैनोमेट्रिक फ्लूइड है इसकी specific gravity ये हमें दी गई है 0.85। तो इस डेटा के हिसाब से हमें निकालना है P1।
इसका जो सोल्यूशन है मैं आपको नेक्स्ट video में बताऊंगा, आप पूरा ट्राई कीजिएगा and we'll going to discuss the answer in the next video. So अभी के लिए इतना ही और अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा। Good bye.